शिवा देवनाथ मेरा साथ है भोजपुरी के सुपरस्टार Dinesh Lal Yadav जी। यादव जी से पूछेंगे पहले कि लता जी ये भी वो अच्छे सिंगर भी है अभिनेता का साथ साथ, और उनसे पूछेंगे आज हमारे हमारे लिए बहुत कष्ट की बात है कि हमारे सुरीला जो लता जी है अब हॉस्पिटल में एडमिट है, स्वस्थ है, लेकिन उनसे पूछेंगे कि आप क्या कहना चाहेंगे।
जो भी खबर आई है और जितना भी हम लोग को जानकारी हुई है कि वो पहले से उनका स्वास्थ्य अच्छा हुआ है और वो ठीक हो रही हैं। डॉक्टर्स ने भी कहा कि ठीक हो रही हैं। तो हम सभी लोग प्रार्थना करते हैं, प्रे करते हैं कि जल्दी से स्वस्थ हो जाएं और स्वस्थ रहें हमेशा, यही कामना करते हैं प्रभु से।
तो ये इस बार जो कोरोना का जो जो वेव है, थर्ड वेव, तो आपको क्या लगता है, आपको भी कोविड आके गया, दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से ये लेना चाहिए और मतलब कैसा रहना चाहिए उनको?
बिल्कुल सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि देखिए खतरा तो अभी टला नहीं है। भले ये जो <clears throat> तीसरा वेव है वो उतना खतरनाक नहीं है, फिर भी इसके बाद भी अगर आपने टीका लगवा लिया है तो अच्छी बात है, नहीं लगवाया तो सबको लगवा लेना चाहिए, क्योंकि अभी मुझे भी दोबारा हुआ, लेकिन दोनों टीका लग गया था तो एक दिन में ही फिर ठीक भी हो गया। तो सावधानी रखने की आवश्यकता है और आप लोग अपने घर परिवार का ध्यान रखिए और साफ सफाई रखिए, मास्क लगाइए और दूरी बना के रखिए, यही कहेंगे।
दिनेश जी, अभी आप भी बीजेपी से बीजेपी पार्टी से चुनाव लड़े थे, अभी बीजेपी कर तो आप स्टार प्रचारक हो, लेकिन इस बार तो अभी समझे कोरोना का कारण रैलियाँ नहीं हो रही है, फिर भी आप वहाँ पे बीजेपी का यूपी election में बीजेपी का कितना मतलब दम है?
बहुत दम है, क्योंकि देखिए जब भी चुनाव आता है तो हर नेता अपने ही पार्टी का बखान करता है और हर कोई यही कहता है कि हमारी ही पार्टी जीतेगी। पर सच बात यह है कि अगर <clears throat> आप धरातल पे पता करेंगे तो जनता जो है वो चाहती है कि फिर से योगी आदित्यनाथ जी ही मुख्यमंत्री बने, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से काम किया उत्तर प्रदेश के लिए वो बहुत ही अच्छा था और लोग बहुत खुश हैं उससे। हर कोई शांतिप्रिय जीवन जीना चाहता है और जो सबसे अच्छा काम किया महाराज जी ने वो लॉ एंड ऑर्डर को इतना अच्छा कर दिया कि किसी की वहाँ गुंडागर्दी नहीं चल रही, कोई माफिया कोई बदमाश किसी को परेशान नहीं कर पा रहा है। और जितने भी माफियाओं ने ज़मीनें हड़प हड़प रखी थी वो सारी जो है वापस उस पर बुलडोजर चल गया।
तो मुझे लगता है कि जनता खुद चाह रही है कि ऐसी ही सरकार होनी चाहिए जिसमें कि हम शांति से अपना जीवन जिएं, चाहे वो व्यापारी हो, चाहे वो किसान हो, चाहे उद्योगपति हो। हर कोई चाहता है कि कानून व्यवस्था अच्छी हो ताकि व्यापार भी बढ़े, रोजगार भी बढ़े। आज देखिए आप उत्तर प्रदेश में जितनी सारी फिल्में हैं भोजपुरी की और हिंदी की भी बहुत सारी फिल्में, वो यूपी में ही शूट हो रही है। कहीं ना कहीं वहाँ पे इतनी सुविधा मिलती है और वहाँ पे आ, कानून व्यवस्था इतनी अच्छी है कि किसी को कोई भय नहीं है, डर नहीं है। और नए नए उद्योग भी स्थापित हो रहे हैं, इतनी सारी सड़कें बन गई। तो ये सारी चीज़ें जो हुई है योगी आदित्यनाथ जी के सरकार में, वो उसके वजह से ही। और कोरोना काल में भी काफ़ी मदद किया महाराज जी ने। आज भी राशन बट रहा है, हर गरीब परिवार को मिल रहा है राशन, तो और लोगों को चाहिए क्या? तो इसलिए जनता जो है वो मन बना के रखी है कि फिर से वो योगी आदित्यनाथ जो जी को ही लाएगी।
सर एक सवाल है, रवि किशन जी ने एक गाना रिलीज़ किया था ये उस चुनाव रैली में, रैली के लिए यूपी में काबा, तो उसका नेहा ने एक काउंटर गाना लिया है जो योगी आदित्यनाथ जो काम कार्यकाल उसके ऊपर, तो आप क्या कहेंगे नेहा ने क्यों काउंटर किया, ये कोई चाल था कि विपक्ष के ने नेहा को ये किया था?
नहीं नहीं, जब भी कोई एक व्यक्ति कुछ गाना गाता है या कोई स्टेटमेंट देता है तो जो उसके अपोजिशन के लोग हैं वो भी अपना पक्ष रखते हैं। तो रवि किशन जी ने भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में अपना गाना रखा, तो जो विपक्ष के लोग हैं वो भी अपना काउंटर कर रहे हैं। तो ये तो होता ही है, ये हमेशा होता है।
तो आपको मतलब लगता नहीं कि वो कोई मतलब ये कोई साजिश है या ऐसा कुछ नहीं?
साजिश की कोई बात ही नहीं है। कहने का मतलब ये है कि जब मैं अपनी पार्टी का प्रचार करूंगा तो जो अपोजिशन है वो भी तो अपना प्रचार करेगा। तो ये प्रचार है, हम अपना प्रचार कर रहे हैं, वो अपना प्रचार कर रहे हैं। मूल बात यह है कि जनता को क्या चाहिए। जनता को गुंडा राज चाहिए, गुंडागर्दी चाहिए, माफिया राज चाहिए या सुशासन चाहिए। ऐसा शासन चाहिए जिसमें कि उनका जीवन अच्छा रहे और उनको कोई परेशानी ना हो, तकलीफ ना हो, उनको कोई परेशान ना करे। तो वो जनता तय करेगी। बाकी हम अपनी पार्टी का गुणगान करेंगे, जो अपोजिशन है वो अपने पार्टी का गुणगान करेगा, जनता तय करेगी।
कलाकार तो अपना कलाकार काम कर,
कलाकार का काम है कि अपनी पार्टी का प्रचार करे, जिस भी पार्टी से जुड़ा हुआ है। बाकी जनता तय करती है कि उनको क्या चाहिए। जनता को इसके पहले की सरकारों ने क्या दिया और अब की जो सरकार है उसने क्या दिया, उसी पे फैसला होगा।
ठीक है। ये राजनीति की बात हुई। अभी दिनेश जी आप कौन सा फिल्म में शूट शूट कर रहे हैं और कितने फिल्म अभी तक आपके हाथ में? आप, आप, आपने बोले मेरे पास साल दो साल में टाइम ही नहीं।
जी बिल्कुल। आ, जब से लॉकडाउन खुला है सात आठ फिल्में मैं उत्तर प्रदेश में लगातार शूट करके आया हूँ।
मैंने सबसे पहले किया आई मिलन की रात, उसके बाद मैंने किया आर्मी, आर्मी के बाद मैंने किया राजा डोली लेके आजा, उसके बाद मैंने शूट किया माई, माई के बाद मैंने शूट किया फसल, आ, फसल के बाद मैंने शूट किया सबका बाप अंगूठा छाप, और उसके बाद अभी अभी एक और फिल्म मैं कंप्लीट करके आया आ, प्रतापगढ़ में, और उस फिल्म का नाम था गोवर्धन। और उसके बाद अभी मुंबई में हम लोग शूट कर रहे हैं, बज्रेश्वरी में हमने पूरा अपना स्केड्यूल कंप्लीट किया है, नाच बैजू नाच, और बस दो तीन दिन और बचे हैं, दो तीन दिन में ये भी फिल्म कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद फिर हम लोग यूपी जाएंगे। यूपी में फिर मेरी फिल्म शुरू होने जा रही है कलाकंद, जिसके डायरेक्टर संतोष मिश्रा जी हैं और वर्ल्ड वाइड कंपनी जो है बना रही है, रत्नाकर कुमार जी बना रहे हैं। उसके बाद फिर हम लोग एक और फिल्म वहीं शूट करेंगे यूपी में ही, जिसका नाम है सदा सुहागन, जिस फिल्म में दो दो नायिका हैं, आम्रपाली दुबे और काजल राघवानी, दोनों ही रहेंगे उसमें। और इस तरह से है लगातार, मुझे लगता है कि एक दो साल तक सब, क्योंकि लॉकडाउन के दौरान इतनी इतनी सारी फिल्में रुक गई थी और इतनी सारी और फिल्में साइन हो गई थी कि अब उसको जो है धीरे धीरे हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं एक एक।
फिल्म सब रुक गए थे, नया भी फिल्म आप नहीं ले नहीं पाएंगे।
नया फिल्म जो है वो अगर हम लोग लेंगे भी तो दो हज़ार तेईस तेईस की फिल्में हम शूटिंग के लिए ले पाएंगे। बाईस का तो पूरा एकदम लॉक हो गया है, एक एक दिन लॉक हो गया है।
सर मैं एक एक थोड़ा सा सवाल है जो मैं बहुत बार भोजपुरी में तो मैं इंडस्ट्री से बिलोंग बिलोंग रखता नहीं, लेकिन मैं जानता हूँ सबको, और मैं इंडस्ट्री में एक कहावत चल रहा है कि अगर निरहुआ जी को लोगे तो आम्रपाली को लेना पड़ेगा, अगर खेसारी को लोगे तो काजल को लेना पड़ेगा, ये क्यों सर?
नहीं, ये बिल्कुल गलत है और ऐसा कोई है नहीं बात। देखिए, अभी जो मैं फिल्म कर रहा हूँ, इस फिल्म की हीरोइन है खुशबू। इसके पहले जो मैं फिल्म शूट करके आया उसमें श्रुति राव थी, और एक फिल्म और मैं शूट करके आया ये अपना गोवर्धन, उसमें मेघाश्री थी। उसके अलावा दो फिल्में मैंने कंप्लीट की अक्षरा सिंह के साथ। तो इस तरह से सब लोग सबके साथ फिल्में करते हैं। आम्रपाली जी की फिल्म अभी लखनऊ में चल रही है किसी के साथ में, उसके पहले उनकी फिल्म चल रही थी समर सिंह के साथ में, उसके पहले उन्होंने फिल्म कंप्लीट किया खेसारी जी के साथ में गोरखपुर, उसके पहले उनकी फिल्म थी चिंटू पांडे जी के साथ में लखनऊ में।
तो सब लोग सबके साथ काम करते हैं। हाँ, एक बात है कि जिस जोड़ी की फिल्में हिट होती हैं ज़्यादा, वो ऐसा ऐसा लगता है कि ये लोग, फिल्में तो हम सबके साथ करते हैं, पर हाईलाइट वो फिल्में होती हैं जो सुपर हिट होती हैं।
उनका नाम थोड़ा सा ऐसा लग जाता है,
तो जो ज़्यादा फिल्म हिट होने का रेशियो है वो आम्रपाली जी के साथ है, इसलिए ऐसी बातें आती
ऐसी बात बातें चल रही है। जैसे आपको वो खेसारी जी का भी हो, वो सब,
उनके साथ। हाँ, बहुत सारी ज़्यादा हिट फिल्में हैं, तो इसलिए लोगों को लगता है कि अच्छा सब फिल्में उनके साथ ही आ रही है। नहीं नहीं, सबके साथ आ रही है।
लेकिन वो दे, वो देखते कम है,
नहीं, देखते हैं वो भी, पर ये फिल्में ज़्यादा हिट हो गई।
हिट हिट हो जाते।
देखिए कौन फिल्म कब कितनी हिट हो जाएगी कोई नहीं कह सकता। तो संजोग ये रहा कि जब हम लोगों ने फिल्म किया निरहुआ हिंदुस्तानी, तो निरहुआ निरहुआ हिंदुस्तानी वो हिट हुई, निरहुआ रिक्शावाला टू, पटना से पाकिस्तान, राजा बाबू, जो फिल्में ज़्यादा बड़ी हिट हुई तो उसमें आम्रपाली जी थी, तो इसलिए लोगों को ऐसा लगता है।
सबसे बड़ा हिट रिक्शा वाला वो टैग लग गया।
पर ऐसा नहीं कि उस दौरान और लोगों के साथ फिल्में नहीं हुई, उसके दौरान भी बहुत सारी फिल्में हुई, आज भी हो रही हैं, आगे भी बहुत सारी फिल्में हैं।
ठीक है, ये थे हमारे साथ निरहुआ जी। अभी निरहुआ जी के पास अभी बहुत सारे फिल्म हैं और बहुत सारे नाम गिनाया, लेकिन उतना नाम <laughs> मुझे भी याद नहीं होगा। लेकिन मैं चाहता हूँ, हमारा दर्शक भी चाहते हैं निरहुआ जी ऐसा काम करे और उनका फिल्म सुपर डुपर हिट हो भोजपुरी में। Shiva Devnath, breaking boom, Mumbai.